बच्चों, आज आप मेरे साथ आपकी पाठ्यपुस्तक बसंत भाग तीन का पाठ चौदह पढ़ रहे हैं, जिसका की नाम है अकबरी लोटा, जो कि एक कहानी है और कहानी लिखने वाले हमारे कहानीकार हैं अन्नपूर्णानंद वर्मा जी। हाँ बच्चों, ये जो अन्नपूर्णानंद वर्मा जी हैं, ये हास्य व्यंग प्रधान कहानियों के महान कहानीकार हैं। ये जब भी अपनी कहानी लिखते हैं, उसमें हास्य व्यंग के माध्यम से अपनी बात इतनी सरलता से प्रस्तुत कर देते हैं कि सामने वाले को बहुत अच्छा लगता है। आज आप इनकी कहानी अकबरी लोटा पढ़ रहे हैं। आपके मन में अकबरी लोटा कहानी का शीर्षक पढ़कर बहुत सारे विचार आ रहे होंगे कि ये अकबरी लोटा क्या है? क्या यह अकबर का लोटा है? क्या ये अकबर के समय का लोटा है? और इस अकबरी लोटे पर हमारे लेखक ने कहानी क्यों लिखी है? बच्चों, ये तो जब आप कहानी पढ़ेंगे तब आपको समझ में आएगा कि इस कहानी का शीर्षक अकबरी लोटा क्यों है। बच्चों, यह कहानी मैं आपको पढ़ाना शुरू करूं उससे पहले मैं आपको इस पाठ का एक छोटा सा परिचय देती हूँ। आइए देखिए क्या है हमारी कहानी, क्या बताया है अन्नपूर्णानंद वर्मा जी ने अपनी कहानी में। बच्चों, अकबरी लोटा अन्नपूर्णानंद वर्मा जी के द्वारा रचित कहानी है। इस कहानी में हास्य व्यंग के साथ लाला झाऊलाल और उनके मित्र पंडित बिलवासी मिश्र के साथ कथानक को प्रस्तुत किया है। यानी इस कहानी के जो मुख्य पात्र हैं वो दो व्यक्ति हैं। कौन-कौन से दो व्यक्ति? एक तो लाला झाऊलाल, दूसरे पंडित बिलवासी मिश्र, जो कि एक दोनों आपस में अजीज मित्र हैं, परम मित्र हैं, मित्रता का धर्म निभाते हैं। और बताया है कि परेशानी के समय परेशान न होकर समझदारी से किस तरह समस्या का समाधान किया जा सकता है। बच्चों, जब आप ये कहानी पढ़ेंगे तब आप पाएंगे कि दोनों मित्रों ने परेशानी के समय किस तरह समझदारी से काम लिया और बड़ी से बड़ी परेशानी को हल कर दिया। तो बच्चों, अब हम शुरू करते हैं अपनी कहानी। आइए देखिए। लाला झाऊलाल को खाने पीने की कमी नहीं थी। काशी के ठटेरी बाजार में मकान था। नीचे की दुकानों में एक सौ रुपये मासिक के करीब किराया उतर आता था। अच्छा खाते थे, अच्छा पहनते थे, पर ढाई सौ रुपये तो एक साथ आंखें सेकने के लिए भी न मिलते थे। बच्चों, ये जो लाला झाऊलाल है वो एक बहुत ही संपन्न व्यक्ति हैं और उन्हें खाने पीने का भी बहुत शौकीन है। उनके पास काशी में एक बड़ा सा मकान है। मकान के नीचे उनकी बहुत सारी दुकानें हैं जिनसे कि उनको सौ रुपये महीना हर बार किराए पे मिलता है। यानी सौ रुपये महीने में उन्होंने अपनी दुकानें किराए पे दे दी है और ये बहुत ही धन संपन्न व्यक्ति हैं। और लेकिन इससे भी बड़ी बात यह है कि उन्होंने कभी भी ढाई सौ रुपये एक साथ नहीं देखे थे या नहीं कमाए थे। इसलिए जब उनकी पत्नी ने एक दिन एकाएक, एकाएक यानी अचानक ढाई सौ रुपये की मांग पेश की, तब उनका जी एक बार शोर से सनसनाया। शोर से सनसनाना यानी घबराया जोर से, और फिर बैठ गया। उनकी यह दशा देखकर पत्नी ने कहा, डरिए मत, आप देने में असमर्थ हूँ तो मैं अपने भाई से मांग लूँ। बच्चों क्या होता है, एक दिन उनकी पत्नी उनके पास आती है। आप देखिए जैसा कि चित्र में उनकी पत्नी उनके पास आ रही है और अचानक से लाला झाऊलाल से ढाई सौ रुपये की मांग कर देती है। और लाला झाऊलाल ने एक बार में ढाई सौ रुपये तो होते ही नहीं है उनके पास, तो यह सुनकर उनका जी जोर से घबरा जाता है और वहीं बैठ जाता है। फिर इसके बाद उनकी पत्नी क्या बोली उनसे कि आप डरिए मत, अगर आपके पास पैसे नहीं हैं तो मैं मेरे भाई से मांग लेती हूँ। भाई से मांगने का मतलब लाला झाऊलाल जो अपनी इज्जत बनाकर रखते हैं, जो अपना रुतबा बनाकर रखते हैं, वह सारा का सारा रुतबा ख़त्म हो जाएगा। क्योंकि अगर वह अपने भाई से रुपए मांगने जाएगी, कहेगी कि लाला झाऊलाल के पास तो पैसे ही नहीं है, तो फिर उनकी क्या इज्जत रह जाएगी। ऐसा सोचकर उनका जी बहुत ही घबरा गया। फिर देखिए लाला झाऊलाल तिलमिला उठे, तिलमिला उठे यानी क्रोधित हो गए। क्रोधित तो उन्हें होना ही था क्योंकि पत्नी उनके अपने भाई से पैसे लेने जा रही थी। यह बात लाला झाऊलाल को तो बिल्कुल गवारा नहीं थी क्योंकि वह तो एक काशी के संपन्न परिवार से थे। उन्होंने रोब के साथ कहा, अजी हटो, ढाई सौ रुपये के लिए भाई से भीख मांगोगी, मुझसे ले लेना। आखिर लाला झाऊलाल रोवीले व्यक्ति तो थे ही। उन्होंने कहा, क्या ढाई सौ रुपये के लिए अपने भाई के पास जाओगी? तुम ढाई सौ रुपये की बात है, तुम मुझसे ले लेना, मैं तुम्हें दे दूंगा, लेकिन मुझे इसी ज़िंदगी में चाहिए। देखिए पत्नी क्या कह रही है, पत्नी को अपने पति पे विश्वास नहीं है, आज हाँ कर रहे हैं, क्या पता कल को मना कर दे, इसलिए उनकी पत्नी उनसे कहती है लेकिन मुझे यह इसी ज़िंदगी में चाहिए, अजी इस सप्ताह में ले लेना। लाला झाऊलाल अपनी बड़ी बड़ी बात कहने के लिए कह रहे हैं कि अजी इसी सप्ताह ले लेना। सप्ताह से आपका तात्पर्य सात दिन से है या सात वर्ष से? बच्चों जो लाला झाऊलाल है उनकी पत्नी को उनके ऊपर बिल्कुल भी विश्वास नहीं है, इसलिए उनकी पत्नी उनसे कहती है आप जो सात दिन के लिए कह रहे हैं उनसे आपका मतलब क्या है, आप सात दिन में दे देंगे या सात वर्षों में देंगे? लाला झाऊलाल ने रोब के साथ खड़े होते हुए कहा, आज से सातवें दिन मुझसे ढाई सौ रुपये ले लेना। यानी लाला झाऊलाल ने पक्की तरह से पक्का कर दिया कि आज से सातवें दिन वे ढाई सौ रुपये अपनी पत्नी को दे देंगे। देखते हैं आगे क्या होता है। लेकिन जब चार दिन ज्यों त्यों में यों ही बीत गए और रुपयों का कोई प्रबंध ना हो सका, तब उन्हें चिंता होने लगी। यानी सात दिन की बात हुई थी, सात दिन में से चार दिन तो ऐसे के जैसे ही बीत गए, उनके पास रुपयों की कोई व्यवस्था नहीं हुई। प्रश्न अपनी प्रतिष्ठा का था। प्रतिष्ठा से मतलब उनकी इज्जत का था, क्योंकि अगर वो नहीं देंगे तो उनकी पत्नी उन्हें चिढ़ाएगी, बार-बार ताने मारेगी। इसलिए प्रश्न तो उनकी प्रतिष्ठा का था, अपने ही घर में अपनी साख का था, यानी विश्वास का था। यानी उनकी पत्नी जो उन पर विश्वास करती है उसका विश्वास हट जाएगा और वह बार-बार ताने मारेगी। देने का पक्का वादा करके अगर अब दे न सके तो अपने मन में वह क्या सोचेगी, उसकी नज़रों में उसका क्या मूल्य रह जाएगा। यानी लाला झाऊलाल ये सोच रहे थे कि मैंने पत्नी से कह दिया है, लेकिन अब अगर मैं उसको नहीं देता हूँ तो वो मेरे ऊपर जितना भी विश्वास करती है थोड़ा बहुत वह भी बंद कर, कर देगी और उसकी नज़रों में मेरा क्या मूल्य रह जाएगा, क्या वो सोचेगी अपने मन मन में मेरे बारे में क्या कहेगी। देखिए आगे, अपनी बाबाही की सैकड़ों गाथाएं सुना चुके थे। यानी जो लाला झाऊलाल थे वो अपनी पत्नी को अपनी बाबाई के बहुत सारे किस्से सुना चुके थे, बहुत सारी कहानियाँ सुना चुके थे कि मैं ऐसा हूँ, मैं ऐसा करता हूँ, मैंने ऐसा किया, मैंने वैसा किया, इस तरह के सौ किस्से वो सुना चुके थे। अब एक काम पड़ा तो चारों खाने चित्त हो रहे थे, यानी लाला झाऊलाल परेशान हो रहे थे। यह पहली बार उसने मुंह खोलकर कुछ रुपयों का सवाल किया था। उनकी जो पत्नी थी उन्होंने उनसे ज़िंदगी में पहली बार मुंह खोलकर रुपये मांगे थे। यानी मुंह खोलने का मतलब पहली बार उन्होंने कुछ सामान मांगा था, कुछ रुपये मांगे थे। इस समय अगर दुम दबाकर निकल भागते हैं तो फिर उसे क्या मुंह दिखलाएंगे। यानी उनकी पत्नी ने उनसे पहली बार तो कोई चीज़ मांगी है, अगर अब वो उसे नहीं दिलाते हैं तो वो क्या सोचेगी उनके बारे में। इस तरह के विचार लाला झाऊलाल जी के मन में चल रहे होते हैं। खैर एक दिन और बीता। पांचवें दिन घबराकर उन्होंने पंडित बिलवासी मिश्र को अपनी विपदा सुनाई। विपदा, विपदा यानी परेशानी सुनाई। बच्चों, मित्र अपने मित्र को ही अपनी परेशानी बताता है। ऐसे ही ये जो झाऊलाल जी थे, उनके जो परम मित्र थे उनका नाम था पंडित बिलवासी मिश्र। उनको उन्होंने अपनी सारी परेशानी बताई। संयोग कुछ ऐसा बिगड़ा था कि बिलवासी जी भी उस समय बिल्कुल खुक थे। खुक यानी खाली थे, उनके पास भी रुपये नहीं थे। उन्होंने कहा, मेरे पास है तो नहीं, पर मैं कहीं से मांग जांच कर लाने की कोशिश करूंगा और अगर मिल गया तो कल शाम को तुमसे मकान पर मिलूंगा। ये जो इनके परम मित्र थे उनके पास भी पैसे नहीं थे, लेकिन मित्र की परेशानी का सवाल था, मित्र को विपदा से निकालना था, इसलिए उन्होंने कहा पैसे मेरे पास तो नहीं है, लेकिन फिर भी मैं प्रबंध करने की कोशिश करूंगा और अगर मुझे पैसे मिल जाते हैं तो मैं तुम्हें कल तुम्हारे मकान पर आकर मिलूँगा। देखिए आगे, वही शाम आज थी, हफ्ते का अंतिम दिन। कल ढाई सौ रुपये या तो गिन देना है या सारी हेकड़ी से हाथ धोना है। हेकड़ी यानी जितनी भी वो अकड़ दिखाते हैं उनसे उन्हें हाथ धोनी थी। यानी कि बच्चों आज आज का दिन था कि उन्हें रुपयों का प्रबंध कैसे भी करना था, क्योंकि आज के बाद कल के दिन तो उन्हें अपनी बीवी को अपने रुपये देने थे। यह सच है कि कल रुपया न आने पर उनकी स्त्री डामल फांसी न कर देगी, केवल जरा सा हंस देगी। डामल फांसी बच्चों एक नया सा शब्द है जिसका कि अर्थ है देश निकाला, यानी उनकी बीवी उनको देश निकाला तो नहीं करेगी, केवल जरा सा हंस देगी। और वो हंसना कैसा होगा यह कल्पना कर कर पंडित जो लाला झाऊलाल जी हैं उनके मन में मरोड़ पैदा हो जाती थी, यानी कि वो उस हंसी की कल्पना करके ही डरने लग जाते थे। आइए देखिए क्या होता है। आज शाम को पंडित बिलवासी मिश्र को आना था, यदि ना आए तो या कहीं रुपयों का प्रबंध ना कर पाए तो, इस तरह के बहुत सारे विचार लाला जी के मन में चल रहे थे। इसी उधेड़ बुन में पड़े लाला झाऊलाल छत पर टहल रहे थे। उधेड़ बुन यानी परेशानी में सोच रहे थे बार बार और परेशानी में अपनी छत के ऊपर टहल रहे थे। कुछ प्यास मालूम हुई और टहलते टहलते उन्हें कुछ प्यास लगी। प्यास लगने पर उन्होंने नौकर को आवाज़ दी। नौकर नहीं था, खुद उनकी पत्नी पानी लेकर आ गई। बच्चों उन्होंने आवाज़ तो नौकर को दी थी, लेकिन घर में नौकर नहीं था उस समय, इसलिए उनकी पत्नी खुद पानी लेकर आ गई। यह तो लाला झाऊलाल के लिए और भी बड़ी समस्या हो गई। पत्नी पानी लेकर आई है तो हो सकता है कि वह उनसे रुपयों के बारे में पूछ ले कि इंतज़ाम हुआ कि नहीं हुआ, आप देंगे कि नहीं देंगे, इस तरह की बात तो हो जाए, हो सकती है। देखिए, वह पानी तो जरूर लाई थी पर गिलास लाना भूल गई थी। केवल लोटे में पानी लिए वह प्रकट हुई, यानी वो किसमें पानी लेकर आई थी, लोटे में पानी लेकर आई थी। फिर लोटा भी संयोग से जो अपनी बेढंगी सूरत के कारण लाला झाऊलाल को सदा से नापसंद था, यानी वो उस लोटे में पानी लेकर आई थी जो कि लाला झाऊलाल को बिल्कुल भी पसंद नहीं था। था तो नया, साल दो साल का ही बना, पर कुछ घड़न ऐसी थी उस लोटे की कि उसका बाप डमरू या माँ चिलम रही हो। यानी कहने का मतलब है कि लोटा दिखने में बहुत ही भद्दा लगता था, बहुत ही बेकार लगता था और लाला झाऊलाल को तो वह बिल्कुल पसंद नहीं था। लेकिन जो उनकी पत्नी पानी पत्नी जो पानी लेकर आई थी वह भी उसी लोटे में लेकर आई थी। आगे देखिए, लाला ने लोटा ले लिया, बोले कुछ नहीं, अपनी पत्नी का अदब मानते थे।
यानी अपनी पत्नी की लिहाज करते थे, इज्जत करते थे। मानना ही चाहिए, इसी को सभ्यता कहते हैं। जो पति अपनी पत्नी का ना हुआ वह पति कैसा। फिर उन्होंने यह भी सोचा कि लोटे में पानी दे तब भी गनीमत है, यानी यह मुझे लोटे में पानी दे रही है, यह भी ठीक है। अगर चू कर देता हूँ तो बाल्टी में भोजन मिलेगा, यानी अगर मैं इससे यह कह देता हूँ कि भाई तुम लोटे में पानी क्यों लेकर आई, अगर मैं इससे जरा सी इतनी सी भी बात कह देता हूँ तो कोई भरोसा नहीं है, कल को यह मुझे बाल्टी में भी भोजन करा देगी, तब क्या करना बाकी रह जाएगा, यानी तब मेरी क्या इज्जत रह जाएगी इसके सामने। इसलिए जो लाला झाऊलाल थे वो चुप ही रहे। लाला अपना गुस्सा पीकर पानी पीने लगे। उस समय वे छत की मुंडेर के पास ही खड़े थे। छत की मुंडेर यानी छत पर जो डोली होती है उसके पास में ही खड़े थे। जिन बुजुर्गों ने पानी पीने के संबंध में यह नियम बनाए थे कि खड़े खड़े पानी ना पियो, सोते समय पानी ना पियो, दौड़ने के बाद पानी ना पियो, उन्हें पता नहीं था, उन्हें पता नहीं कभी यह नियम बनाया या नहीं कि छत की मुंडेर के पास खड़े होकर पानी ना पियो। बच्चों, जो हमारे बड़े बुजुर्ग हैं उन्होंने पानी पीने से संबंधित बहुत सारे नियम बना रखे हैं, जिनमें से एक है कि आपको खड़े होकर पानी नहीं पीना चाहिए। आप दौड़कर आ रहे हो, कोई व्यायाम करके आ रहे हो तो उसके तुरंत बाद आपको पानी नहीं पीना चाहिए। बच्चों, बहुत सारे नियम हमारे बड़े बुजुर्गों ने बना रखे हैं जो कि हमारे लिए बहुत ही स्वास्थ्यवर्धक हैं, बहुत ही लाभदायक हैं। लेकिन पंडित झाऊलाल जी हैं वो ये सोच रहे हैं कि उन्होंने यह नियम क्यों नहीं बनाया कि छत के पास, मुंडेर के पास खड़े होकर पानी ना पियो। जान पड़ता है कि इस महत्वपूर्ण विषय पर उन लोगों ने कुछ नहीं कहा है, यानी इस विषय पर कभी उन्होंने नहीं लिखा कि आपको छत की डोली के पास खड़े होकर पानी नहीं पीना चाहिए। लाला झाऊलाल ऐसा क्यों सोच रहे हैं? क्योंकि उनके साथ एक घटना, एक दुर्घटना होने वाली है। हाँ बच्चों, आइए देखिए, लाला झाऊलाल मुश्किल से दो एक घूंट पी पाए होंगे कि न जाने उनका हाथ कैसे हिला और लोटा छूट गया। बच्चों, अगर लोटा छूटा होगा, चूंकि वो मुंडेर के पास खड़े होकर पानी पी रहे हैं, तो लोटा कहाँ गिरा होगा? लोटा उनकी छत से नीचे गिरा होगा। बच्चों, यहीं से एक दुर्घटना घटना की शुरुआत हो जाती है। तो बच्चों, आज आपने मेरे साथ आपकी पाठ्यपुस्तक बसंत भाग तीन का पाठ चौदह अकबरी लोटा का प्रथम भाग पढ़ा, जिसमें आपने देखा कि किस तरह झाऊलाल जी की पत्नी उनसे ढाई सौ रुपये की मांग करती है और उस ढाई सौ रुपये का प्रबंध करने में वो कितने परेशान होते हैं। बच्चों, इस कहानी का अगला भाग हम अगले वीडियो में पढ़ेंगे, जिसमें हम ये देखेंगे कि लाला झाऊलाल जी के साथ क्या दुर्घटना होती है और क्या वो ढाई सौ रुपयों का प्रबंध कर पाते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद बच्चों।